क्वेशन क्या कहता है the least perfect square which is divisible by 21, 36 and 66 is और 4 option दिया हुआ है क्वेशन कह रहा है कि जो least सबसे छोटा perfect square है जो divisible है किस से 21 से 36 से और 66 से के वो कौन सा है हमें 4 option में से बताना है कौन सा वो least perfect square है जो 21, 36 और 66 से divisible है तो सबसे पहले इस type के question में क्या हम करते है कि जो divisor है उसका हम LCM निकाल लेते है ठीक है डिवाइजर का LCM निकालते है मतब किसका LCM निकालना है 21 का 36 का और 66 का LCM कैसे निकालते है वो हम भी पता है हम क्या करेंगे इसको अब हम इसके factors से divide करेंगे सबसे पहले हम किस number से divide करने वाले है वो है 2 तो 21 तो divide ने होगा यह सेम आजाएगा यहां पर आजाएगा 18 और यहां आजाएगा 33 इसी तरीके से अब सारे के सारे जो नीचे हैं वो अब किसी और वैलू से नहीं डिवाइड हूंगे, इसका LCM जो निकल के आएगा, उसका factors के आएगा, वो आएगा 2 x 3 x 7, इस 6 को हम 2 x 3 लिख सकते हैं, ठीक है, अब मैं लिख लेते हैं, 2 x 3 x 11, ठीक है, हम ये लिख सकते हैं, अब हम यहाँ देखेंगे कि कौन से जो numbers हैं, वो आपस में paired है, ठीक है, उनकी pairing है, ठीक है, तो यहाँ 2 है, और यहाँ भी 2 है, it means 2 का square, यहाँ 3 है, यहाँ 3 है, it means 3 का square भी है, 7 और 11 एक ऐसी value है, जिनका कोई भी paired नहीं है, मतलब वो square में नहीं है, लेकिन हमें ये चीज त्यान देनी है, कि हमें जो value बतानी है, वो least perfect square बतानी है, it means कि यह जो values है, जो single digits में है, मतलब उनके साथ कोई pairing नहीं है, उनको हमें pair करना पड़ेगा, तो हमें least perfect square मिलेगा, it means जो यह 7 है, इसको भी हम square करेंगे, और 11 जो है, उसको भी हम square करेंगे, अब जो product आएगा, इ means 4 into 9 into 49 into 121, इनको multiply करने के बाद जो product आएगा, वही हमारा क्या होगा, least perfect square होगा, जो 21, 36 और 66 से divisible होगा, वो जो इनका product निगलेगा, तो हो कौन सी value होगा, 213, 4 times, 3 times 4